Welcome to our channel. आज हम लोग देखेंगे vertical circular motion का पार्ट थ्री, जो कि हमारा work energy and power का लेक्चर नंबर थ्री है। तो इसमें हम मेनली डिस्कस करेंगे different situation vertical circular motion का, क्या-क्या डिफरेंट सिचुएशन होंगे उसको हम एक एक करके समझेंगे, कैसे सॉल्व करना है डिफरेंट सिचुएशन को। उसमें जो हमारा पहला सिचुएशन है वो सिचुएशन क्या है कि अगर कोई बॉडी हो वो किसके इनसाइड हो, हॉलो सिलेंडर हो या ट्यूब हो उसके अंदर हो, या फिर हॉलो क्या हो, Sphere हो। अगर ये रहेगा तो उसके अंदर कोई बॉडी होगा वो किस तरह से मूव करेगा उसको हमें देखना है। कहने का मतलब क्या है कि यही हमारा क्या है, लेट से मान लेते हैं Hollow Tube है या हॉलो Sphere है, तो इसमें किस तरह से Circular Motion होगा अगर अंदर कोई ऑब्जेक्ट इस तरह से रखा हुआ है और इसका वेलोसिटी मान लेते हैं हॉरिजॉन्टल कितना है, यू है, तो यहाँ पे किस तरह से सॉल्व करना है इसको। तो ये जो, जो सिचुएशन है ये क्या है, पहले हमने देखा था कि अगर रस्सी से बांध कर हम बेसिकली vertical circular motion कर रहा था तो उसमें क्या था, रस्सी क्या था, टेंशन क्या था, सेंटर की तरफ फोर्स लगा रहा था। यहां पर, यहां पर कौन वो फोर्स लगाएगा, नॉर्मल फोर्स सेंटर की तरफ लगाएगा। तो यहां पे आप ऐसे बोल सकते हो कि जो हमने स्ट्रिंग वाला केस किया था उसी में क्या करो आप, टेंशन की जगह क्या पुट कर दो आप, जो हमने स्ट्रिंग वाला केस था उसमें हम टेंशन की जगह क्या पुट कर देंगे, नॉर्मल फोर्स पुट कर देंगे। और सॉल्व करने का तरीका क्या रहेगा, जैसे हमने स्ट्रिंग वाला vertical circular motion किया था उसी तरह से हम इसको भी सॉल्व कर लेंगे। तो तरीका क्या होगा, सेम होगा। कहने का मतलब अगर यहां रहेगा इनिशियल स्पीड क्या है, यू है, तो इधर क्या लगेगा, इस पे नॉर्मल लगेगा, नीचे क्या लगेगा, mg लगेगा और एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स भी लगेगा। मान लेते हैं लेट से यहां है तो यहां पर नॉर्मल किधर लगेगा, नॉर्मल हमेशा सरफेस के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में होगा, तो सरफेस ऐसे है तो नॉर्मल इस डायरेक्शन में लगेगा। यहां पर वेलोसिटी कुछ और होगा, लेट से मान लेते हैं कि ये we to है, नॉर्मल इधर होगा, ये दूसरा नॉर्मल होगा, और mg भी किधर लगेगा, ग्रेविटेशनल फोर्स इधर लगेगा। और एक और फोर्स होता है वो क्या होता है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, तो वो हमेशा क्या होता है, रेडियली आउटवर्ड होता है। तो वही तरीका है सॉल्व करने का तरीका क्या है, स्ट्रिंग वाला ही तरीका है, बट उसमें क्या करना है, जहां पे टेंशन रहेगा उसके जगह क्या पुट कर देना आपको, नॉर्मल पुट कर देना है। और उससे जो कंडीशन आएगा यहां पर इसका जो मिनिमम वैल्यू होगा वो कितना होगा, वही जो हमने पहले स्ट्रिंग में देखा था कितना आता था, under root five G R. तो जो मिनिमम वैल्यू होगा, या फिर हम इसको जनरल अगर लिख दें तो इसमें जनरल जो स्पीड होगा, इनिशियल स्पीड वो कितना होना चाहिए मिनिमम सर्कल को कंप्लीट करने के लिए, वो होना चाहिए under root five G R. तो हम अगर हम जनरल लिख दें तो under root five G R के बराबर या उससे अगर ज़्यादा यहाँ पे स्पीड रहेगा तभी क्या होगा, ये vertical circular motion करेगा। स्ट्रिंग में तो वही था, यहाँ पर भी अगर Hollow Tube है या Sphere है, हॉलो Sphere है, तो अगर उसके इनसाइड कोई ऑब्जेक्ट रखा हुआ है तो यहाँ पर स्पीड कितना होना चाहिए, under root five G R. इसके बराबर या इससे ज्यादा रहेगा तो क्या होगा, vertical circular motion कंप्लीट करेगा। सारे केसेस वही है, आपको अप्लाई करना है। तरीका सॉल्व करने का क्या है, जो हमने पहले देखा था वही तरीका आपको यहाँ पर भी सॉल्व करना है। बस ध्यान रखना है कि वहां पर टेंशन हुआ करता था और यहाँ पर क्या होगा, नॉर्मल होगा। दूसरा सिचुएशन क्या हो सकता है कि कोई vertical circular motion कर रहा है बट रस्सी की जगह क्या हो, Rod हो, तब वो किस तरह से vertical circular motion करेगा उसको हमें देखना है। रस्सी था, अब हम मान लेते हैं कि Rod है, Rod का मास मान लेते हैं कि मास नहीं है बट वो Rod है। तो अगर Rod रहेगा तो किस तरह से vertical circular motion करेगा वो हमें देखना है। तो हम मान लेते हैं कि यही हमारा क्या है, लेट से Circular Motion कर रहा है और यहां पर क्या है, रस्सी की बजाय क्या है, Rod है। तो ऐसे Rod है तो इसमें क्या हो रहा है, vertical circular motion कर रहा है। इसका रेडियस कितना है हमारा, आर है, मतलब Rod का लेंथ कितना होगा, आर होगा। अगर यहाँ पे Rod के टॉप पॉइंट पे कोई ऑब्जेक्ट है तो क्या होगा, यहाँ हिंज है तो क्या होगा, vertical circular motion करेगा, तो उसके लिए कंडीशन क्या होगा वो हमें देखना है। तो यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो हमें ध्यान रखना है। जैसे रस्सी क्या होता था, रस्सी को ऐसे हम घुमाते थे, रस्सी से बांध कर अगर कोई ऑब्जेक्ट होता उसको स्पीड देते तो ऐसे घूमता था। अगर मान लो इधर क्या हुआ, स्पीड बेसिकली जो टेंशन है, टेंशन का वैल्यू अगर जीरो हो गया ये टॉप आने से पहले, तो उसके बाद क्या करता था, ये प्रोजेक्टाइल करता था। बट यहाँ Rod के केस में ऐसा नहीं होगा। Rod के केस में क्या होगा, कितना भी स्पीड रहे हमेशा क्या होगा, एक सर्कुलर पाथ ही फॉलो करेगा। अगर मान लो उसका स्पीड यहां तक पहुंचने का नहीं है तो यहीं आके रुक जाएगा और ये वापस फिर क्या होगा, ऑसिलेशन करने लगेगा। तो यहां पर प्रोजेक्टाइल का कोई सवाल नहीं आता क्योंकि जो Rod है उसका लेंथ क्या होता है, फिक्स होता है। लेकिन स्ट्रिंग है तो क्या है, उसका भी लेंथ फिक्स है बट उसका लेंथ कम सकता है, ज्यादा नहीं हो सकता। Rod के केस में क्या होगा, ना ज्यादा हो सकता है ना ही कम हो सकता है। कहने का मतलब हमने जो बताया था स्टार्टिंग में, जब स्ट्रिंग था, अगर मान लो यहाँ पर टेंशन जीरो हो गया, अगर स्पीड इतना है under root two G R से लेकर फाइव जी आर तक अंडर रूट, तो इधर कहीं जीरो होगा उसका टेंशन। जब टेंशन जीरो होगा तो क्या होगा, यहाँ से वो प्रोजेक्टाइल करने लग जाता था। लेकिन इस केस में, Rod वाले केस में क्या होगा, प्रोजेक्टाइल नहीं करेगा। जहां पर भी देखो इसमें तो टेंशन के सवाल ही नहीं है। तो जहां पर इसका वेलोसिटी जीरो होगा वो क्या होगा, वहां से क्या होगा, ये वापस आ जाएगा और इसके अबाउट क्या करेगा, वो ऑसिलेशन करेगा। तो यहां पर Rod और स्ट्रिंग में काफी डिफरेंस है। Rod क्या है, इसका लेंथ क्या है, फिक्स है। स्ट्रिंग का भी लेंथ फिक्स है, बट इसमें जो यहाँ पर जो ऑब्जेक्ट रहेगा उसका मो-, जो मोशन है वो कंस्टेंट है, मतलब एक सर्कुलर पाथ ही फॉलो कर सकता है। लेकिन स्ट्रिंग केस में क्या होता था, यहाँ जाके अगर इसका टेंशन जीरो होता था तो यह क्या करता था, प्रोजेक्टाइल मोशन करता था, बट Rod के केस में ऐसा नहीं होगा। तो कहने का मतलब क्या है कि अगर मान लो यहाँ पर जो स्पीड दिया मैंने इसको, और ये क्या हुआ इसके पहले, जैसे हमारा क्या हुआ करता था ए पॉइंट, ये बी पॉइंट और ये सी पॉइंट, तो अगर सी पॉइंट के पहले अगर स्पीड जीरो हो गया तो क्या होगा, ये इसके अलोंग क्या होगा, रुक के फिर क्या होगा, ऑसिलेशन करने लग जाएगा। तो बेसिकली क्या होगा, अगर यहां तक नहीं पहुंचा ये Rod तो उसके पहले अगर रुक गया कहीं तो क्या होगा, फिर वो ऑसिलेशन करेगा इसके अलोंग, इस हिंज के अलोंग, यहाँ जो सेंटर है उसके अलोंग क्या करेगा, ये ऑसिलेशन करेगा। तो इसके लिए कंडीशन क्या होगा, हमें कंडीशन पता करना है क्या ये स्ट्रिंग जैसा ही कंडीशन है या डिफरेंट कंडीशन है। यहाँ पर कितना स्पीड हो ताकि ये vertical circular motion कर ले। हमें निकालना है कि यू मिनिमम कितना होगा ताकि वो vertical circular motion कर ले। यहां पर ध्यान रखना है स्ट्रिंग नहीं है, ये क्या है, ये चीज क्या है, Rod है, जो कि Rod क्या होता है, हार्ड होता है। हम यहां पर मासलेस मान रहे Rod को, तो कैसे करेंगे सॉल्व इसको, वो हमें देखना है। तो इसके लिए जैसे यहां पर जो ऑब्जेक्ट है इसके लिए Circular Motion करने के लिए कंडीशन क्या होना चाहिए कि यहां पर जाके स्पीड या जीरो हो या जीरो से ज्यादा रहे तो क्या होगा, Circular Motion कर लेगा। जैसे यहां पर आकर अगर जीरो हो गया तो क्या होगा, इनर्शिया के कारण आगे बढ़ जाएगा और फिर ये Circular Motion कर लेगा। तो इस कंडीशन क्या होगा यहां पर कि यहां पर इस पॉइंट पर जो स्पीड है वो क्या होना चाहिए, जीरो के बराबर या उससे बड़ा होना चाहिए। तो ये क्या होगा, ये कंडीशन होगा हमारा, क्या होगा, Circular Motion का। तो अगर हम मिनिमम निकालने की बात करें, अगर यहाँ पे हम लेट से मिनिमम की बात कर रहे हैं, यहाँ पर हम लेट से यू मिनिमम की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर जो वेलोसिटी या जो स्पीड होगा वो क्या होगा, जीरो हो जाएगा। तो जीरो भी रहेगा तब भी क्या होगा, ये Circular Motion कर लेगा, vertical circular motion कर लेगा। तो यहाँ हम कैसे निकालेंगे इसका वैल्यू, उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ए से सी के बीच में हमें क्या करना पड़ेगा, एनर्जी कंजर्वेशन करना पड़ेगा। हमें ए से सी के बीच में क्या करना पड़ेगा, एनर्जी, यानी कंजर्वेशन ऑफ मैकेनिकल एनर्जी करना पड़ेगा। आपको पता है कि मैकेनिकल एनर्जी कब कंजर्व रहता है, जब जो वर्क डन हो सिर्फ किसकी वजह से हो, कंजर्वेटिव फोर्स की वजह से हो, तब हम मैकेनिकल एनर्जी को कंजर्व करा सकते हैं। तो यहाँ पर वर्क डन सिर्फ किसकी वजह से हो रहा है, अगर हम यहाँ देखें तो यहाँ पर वर्क डन सिर्फ ग्रेविटेशन की वजह से हो रहा है। रड में जो टेंशन है या जो, जो भी है स्ट्रेंथ है उसकी वजह से नहीं होगा, क्योंकि इसका मोशन इस डायरेक्शन में है और ये लग रहा है इस डायरेक्शन में। तो हमेशा किसकी वजह से वर्क डन होगा, यहाँ पर हमेशा ग्रेविटेशन की वजह से वर्क डन होगा। और ग्रेविटेशन कैसा फोर्स है, कंजर्वेटिव फोर्स है, इसलिए हम यहाँ पर मैकेनिकल एनर्जी कंजर्व करा सकते हैं। तो हम कहाँ से कहाँ के बीच में करा रहे हैं, ए से सी के बीच में, यानी कि mechanical energy final is equal to mechanical energy initial. और मैकेनिकल एनर्जी क्या होता है, kinetic energy plus potential energy final, kinetic energy initial plus potential energy initial. हम वैल्यू पुट कर देंगे तो यहाँ पर इसको हम पोटेंशियल एनर्जी को जीरो मान लेते हैं, यहाँ पर पोटेंशियल एनर्जी क्या है हमारा, जीरो है। तो यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं, फाइनल स्पीड क्या हो जाएगा जीरो, तो काइनेटिक एनर्जी फाइनल क्या हो जाएगा जीरो। ये क्या है आर और ये भी क्या है आर, मास मान लेते हैं इसका एम है ब्लॉक का, तो कितना हो जाएगा एम जी एच कितना हो जाएगा आर प्लस आर यानी कि two R equal to kinetic energy initial कितना हो जाएगा हाफ एम यू मिनिमम का स्क्वायर, और पोटेंशियल एनर्जी यहाँ पे हमने क्या मान लिया है जीरो। तो जब इसको हम सॉल्व करेंगे एम से एम कैंसिल हो जाएगा, तो ये बेसिकली क्या है यू जो मिनिमम का स्क्वायर है वो कितना हो जाएगा फोर जी आर. तो यू जो मिनिमम आएगा वो कितना आ जाएगा हमारा under root four G R. ये under root five G R नहीं है, ध्यान रखना है। स्ट्रिंग के केस में कितना आता था मिनिमम स्पीड, जो मिनिमम स्पीड था Vertical Circular Motion करने के लिए वो कितना आता था under root five G R. But यहाँ पे ध्यान रखना है अगर रड है या फिर आगे भी हम देखेंगे अगर दो रिंग रहेगा उस केस में भी क्या आएगा, जो मिनिमम स्पीड होगा वो कितना होगा Vertical Circular Motion करने के लिए under root four G R. तो ये ध्यान रखना है, स्ट्रिंग रहेगा तो ये हो जाएगा under root five G R. अगर रड से वो कनेक्टेड है, जैसे यहाँ पे कोई मास है और रड से कनेक्टेड है, तो यहाँ पर इस मास का मिनिमम स्पीड कितना चाहिए under root four G R, तो क्या होगा ये Vertical Circular Motion कंप्लीट कर लेगा। तो हम इन जनरल अगर हम बोल दें, अगर हम इन जनरल बोले तो इन जनरल यू का वैल्यू क्या होना चाहिए Vertical Circular Motion कंप्लीट करने के लिए, वो तो क्या होगा इक्वल टू कितना होगा under root four G R या उससे बड़ा, तो क्या होगा ये Vertical Circular Motion कर लेगा। ध्यान रखना है ये Rod है, Rod कैसा Rod है, मासलेस Rod है जिसका मास नहीं है, सिर्फ क्या है ये बॉडी का मास है।
तो उसका मिनिमम स्पीड कितना चाहिए, under root four G R, उससे ज्यादा रहेगा तब भी कर लेगा, उसके बराबर भी रहेगा तब भी क्या करेगा, Vertical Circular Motion कर लेगा। तो ध्यान रखना है, ये काफी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि स्ट्रिंग के केस में कितना आता था, under root five G R आता था मिनिमम स्पीड, लेकिन अगर उसके जगह हम स्ट्रिंग के जगह अगर हम Rod पुट कर दें तो क्या होगा, Vertical Circular Motion कंप्लीट करने के लिए कितना चाहिए Minimum Velocity या minimum speed, under root four G R. अगला सिचुएशन देखते हैं। अगला सिचुएशन क्या है कि अगर हमारे पास dual Ring है, कैसा रिंग है, dual Ring है, तब किस तरह से Vertical Circular Motion होगा वो हमें देखना है। Dual Ring कहने का मतलब दो कंसेंट्रिक रिंग है, या आप उसको ये भी बोल सकते हो कि बैरिंग है, जो बॉल बैरिंग होता था वही चीज रहता है, उसमें एक बॉल रहता है सेंटर में और वो मूव करता है। तो ये मान लेते हैं कि हमारे पास क्या है, dual Ring है, और यहाँ पर क्या है, कोई ऑब्जेक्ट है, इसका रेडियस मान लेते हैं कितना है, लेट से आर, और इसका स्पीड मान लेते हैं कितना है, लेट से यू। तो यहाँ पर वो किस तरह से बिहेव करेगा, किस तरह से Vertical Circular Motion होगा वो हमें देखना है। तो इसके लिए क्या है, ये जो सिचुएशन है, जो dual Ring वाला जो सिचुएशन है वो किसके सिमिलर है, ये किसके सिमिलर है, या फिर आप ऐसे बोल दो इसमें जो सॉल्यूशन होगा वो किसके सिमिलर होगा, सिमिलर सॉल्यूशन होगा किसकी वजह से, किसकी तरह, जो हमने पिछले बार देखा था Rod की तरह। तो Rod की तरह इसको भी सॉल्व होगा और इसमें भी जितने भी वैल्यू आएंगे वो क्या होगा, Rod जैसा ही होगा। कहने का मतलब क्या है कि यहाँ पर जो मिनिमम स्पीड होगा Vertical Circular Motion करने के लिए वो कितना आएगा, under root five G R. या आप ऐसे बोलो कि इन जनरल यू का वैल्यू क्या होगा, ग्रेटर देन और इक्वल टू क्या होगा, under root five G R. तो ये ध्यान रखना है, अगर dual Ring है तो कैसा सॉल्व होगा, ये Rod की तरह ही सॉल्व होगा और उसका जो डेटा भी आएगा वो क्या होगा, सिमिलर आएगा, जो Rod की वजह से आता था वही क्या होगा, इसमें भी सेम आएगा। क्योंकि क्या ये भी क्या है, कंस्टेंट मोशन जैसा Rod जैसा ही है, ना ही इसका लेंथ आर से कम हो सकता है ना ही आर से ज्यादा हो सकता है। तो Rod में भी क्या होता था, जो ऑब्जेक्ट होता था ना ही वो इधर जा सकता है ना ही इधर जा सकता है, हमेशा क्या होगा, एक सर्कुलर पाथ ही फॉलो करेगा जिसका रेडियस क्या होगा, आर होगा। तो इसमें अगर dual Ring है या Rod है, दोनों का सॉल्यूशन, दोनों का जो यू मिनिमम आएगा वो क्या आएगा, सेम आएगा।
चलिए लास्ट टॉपिक हम लोग देखते हैं, लास्ट जो सिचुएशन है उसको हम देखते हैं, और वो क्या है कि अगर कोई बॉडी क्या हो Spherical Surface से स्लाइड किया गया हो तब किस तरह से उसका Circular Motion होगा वो हमें देखना है। Spherical Surface कहने का मतलब क्या है कि सरफेस के ऊपर अगर हम कोई बॉडी को रख दे ऐसे और इसको स्लाइड करने दे, लेट से थोड़ा और अच्छा डायग्राम बनाते हैं, यहाँ पर रख देते हैं मिडल में, यहाँ पर रख दिए और इसको हमने स्लाइड करने दिया, तो क्या होगा, ये स्लाइड करेगा, धीरे धीरे इसका स्पीड बढ़ेगा और एक समय आएगा ऐसा कि सरफेस को छोड़ के चला जाएगा, स्पीड से चला जाएगा। तो हमें क्या क्या पता करना है कि किस, किस, कहां पर, कहां पर ये सरफेस को छोड़ेगा, कितना एंगल होगा, ये, ये एंगल कितना होगा और कितना स्पीड से हो जा छोड़ेगा सरफेस को, उस, उस समय उसका स्पीड कितना होगा और यहां से कितना हाइट पे होगा, ये सब सारी चीजें हमें इसमें पता करना है। तो कैसे पता करेंगे वो हमें देखना है। लेट्स से मान लेते हैं कि ए पॉइंट है, ये सी पॉइंट है और यहां वाला इसको मान लेते हैं लेट्स से डी पॉइंट। तो कैसे सॉल्व करेंगे हम इसको, देखो इस पे कौन कौन से फोर्स लगेंगे वो हमें देखना है। इन जनरल इस पे कौन कौन से फोर्स लगेंगे, नीचे क्या लगेगा, एमजी लगेगा, इधर क्या लगेगा, नॉर्मल लगेगा, और कोई फोर्स मान लेते हैं कि यहां पर इसका जो स्पीड है v है, और एक और क्या लगेगा, सेंटर, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स लगेगा। ये आप ऐसे बोले कि we square by are से एक्सेलरेशन होगा, तो हम इसको लिख सकते हैं, अगर इसको मैथ्स में लिखना चाहें तो हम कैसे लिख सकते हैं, फोर्स बैलेंस करना पड़ेगा हमें, ये फाई है तो ये भी क्या होगा, फाई होगा, इसका एक कंपोनेंट इधर आएगा, एक कंपोनेंट इधर आएगा, तो हमें इस कंपोनेंट की बात करना है। तो हम बोल सकते हैं क्या, तो इधर कौन कौन से फोर्स लगेगा, एक तो नॉर्मल लगेगा, एक और फोर्स लगेगा सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, वो क्या होगा, M V square by R होगा। तो हम यहां पे लिख सकते हैं normal plus M V square by R equal to क्या होगा, इसका ये कंपोनेंट इधर वाला फोर्स इधर के बराबर होगा, वो कितना होगा, एम जी कॉस फाई। तो यहां से हम लिख सकते हैं कि नॉर्मल का वैल्यू कितना आ जाएगा हमारा, M G cos phi minus M V square by R. यहां से लेट से एम कॉमन ले लेते हैं तो क्या हो जाएगा, G cos phi minus V square by R.
अब देखो एक समय ऐसा आएगा कि क्या होगा, ये बॉडी क्या होगा, सरफेस को छोड़ के चला जाएगा। तो उस पॉइंट पर जो नॉर्मल होगा उसका वैल्यू क्या होगा, जीरो हो जाएगा। नॉर्मल क्या है, कॉन्टैक्ट फोर्स होता है, तो जब कॉन्टैक्ट ही नहीं रहेगा तो क्या होगा, नॉर्मल का वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो। जिस समय क्या होगा, ये इस सरफेस को छोड़ के जाएगा, या आप इसको ऐसे लिख सकते हो कि the body flies off the surface at the point where n becomes zero. तो बेसिकली क्या होगा, n zero का जहां पे छोड़ेगा सरफेस वहां पे क्या हो जाएगा, n zero। n zero कहने का मतलब क्या कि ये चीज जीरो हो जाएगा, वो चीज जीरो कहने का मतलब क्या कि ये चीज जीरो हो जाएगा, यानी कहने का मतलब क्या कि g cos phi minus v square by r क्या हो जाएगा, जीरो। जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारा, कॉस फाई कितना आ जाएगा, या फिर आप ऐसे बोल सकते हो उस समय जब छोड़ते समय स्पीड कितना होगा, वी स्क्वायर कितना हो जाएगा, जी आर कॉस फाई। तो इतना स्पीड से वो छोड़ेगा अंडर रूट, या फिर आप ऐसे लिख दो under root G R cos phi, इतने स्पीड से क्या होगा, वो सरफेस को छोड़ेगा। अब हम क्या करेंगे, हमें बेसिकली क्या निकालना है कि ये एंगल का वैल्यू कितना होगा। यहां से हम एंगल का वैल्यू लिख सकते हैं, वो क्या होगा, यहां से हम एंगल का भी वैल्यू लिख सकते हैं, बट ये क्या है, वी जी आर के टर्म में आएगा, जिसके हमें वी भी नहीं पता, जी आर भी नहीं पता, तो हमें फाई निकालना है बेसिकली। तो हम देखो हमने तो निकाल लिया कि यहाँ पे स्पीड कितना होगा जब ये सरफेस को छोड़ेगा। अब हमें निकालना है कि इस एंगल का वैल्यू कितना होगा जब वो सरफेस छोड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, यहां से यहां तक कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी अप्लाई करेंगे। तो हम बेसिकली क्या मान लेते हैं, इसको बी डैश मान लेते हैं। तो हम बेसिकली क्या करेंगे, सी से बी डैश तक एनर्जी कंजर्वेशन करेंगे, यानी कि conservation of mechanical energy. Mechanical energy conserve करा सकते हैं क्योंकि यहाँ पर जो भी वर्क हो रहा है वो किसकी वजह से हो रहा है, कंजर्वेटिव फोर्स की वजह से हो रहा है, दैट इज ग्रेविटेशन। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, एनर्जी कंजर्व करा देंगे। एनर्जी कंजर्व कहने का मतलब क्या कि यहाँ पर kinetic energy final plus potential energy final is equal to kinetic energy initial plus potential energy initial. तो फाइनल काइनेटिक एनर्जी कितना है, half m v square. Potential energy कितना है फाइनल, तो हम पोटेंशियल एनर्जी क्या मान सकते हैं, इसी को हमने जीरो मान लिया, तो फाइनल पोटेंशियल एनर्जी कितना हो जाएगा जीरो। और यहाँ का पोटेंशियल एनर्जी हम लिख देंगे काइनेटिक एनर्जी इनिशियल कितना है, क्योंकि स्टार्टिंग से वो स्लाइड किया है तो काइनेटिक एनर्जी इनिशियल कितना हो जाएगा जीरो। अगर हम स्टार्टिंग का पोटेंशियल एनर्जी की हम बात करें तो हमें ये हाइट निकालना पड़ेगा। देखो ए क्या है, आर है, तो ये कितना हो जाएगा आर कॉस फाई, और ये कितना हो जाएगा, तो ये कितना बच जाएगा R minus R cos phi, यानी कितना हो जाएगा एम जी एच कितना हो जाएगा R minus R cos phi. अब हम इसको सॉल्व करना है, एम से एम कैंसल, तो यहां से हम लिख सकते हैं क्या, यहां से हम क्या लिख सकते हैं कि जो वी स्क्वायर होगा वो कितना होगा टू, वी स्क्वायर को हम क्या लिख सकते हैं two G R one minus cos phi. इसको हम थोड़ा ऐसे भी लिख सकते हैं, इसको हम थोड़ा सा और सॉल्व कर रहे हैं तो यहाँ पे लिख सकते हैं two one minus cos phi को हम क्या लिख सकते हैं V square by G R. अब यहाँ पे देखो आप, इसमें देखो, यहाँ पर देखो, तो यहाँ बेसिकली हम कॉस फाई को क्या लिख सकते हैं, इसको अगर हम थोड़ा सा और सिंप्लीफाई कर देते तो बेसिकली हम इसको लिख सकते थे, यहाँ से अगर हम कॉस फाई का वैल्यू लिखते तो यहाँ पे क्या आता हमारा V square by G R आता। तो कॉस फाई को हम लिख सकते हैं V square by G R. कहने का मतलब क्या हो जाएगा कि ये कॉस फाई के बराबर है। तो इसको आप सॉल्व करोगे या इसको आप सॉल्व करोगे तो basically V square by G R का वैल्यू क्या आएगा, कॉस फाई आएगा। अब इसको थोड़ा सा हम सिंप्लीफाई कर देते हैं तो ये हो जाएगा two two cos phi is equal to cos phi. जगह कम गया, थोड़ा सा इसको मिटा लेते हैं हम लोग। तो बेसिकली हमारा क्या आ गया, बेसिकली क्या आ गया हमारा टू इज इक्वल टू आ गया थ्री कॉस फाई। तो यहां से हमारा जो कॉस फाई होगा वो क्या आ जाएगा टू बाई थ्री। तो ये क्या होगा, एंगल होगा। ये एंगल का वैल्यू कितना होगा, कॉस फाई कितना होगा टू बाई थ्री। ये आप लिख सकते हो कि फाई क्या होगा कॉस इनवर्स टू बाई थ्री, दोनों एक ही चीज है। यहाँ पे हम एंगल लिख दिए, यहाँ पे कॉस के साथ एंगल है, तो एंगल का वैल्यू कितना होगा कॉस इनवर्स टू बाई थ्री।
और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, कहां पर इसका सरफेस छोड़ेगा ये ऑब्जेक्ट, वो क्या होगा, एंगल कितना होगा, कॉस इनवर्स टू बाई थ्री। और उस समय छोड़ने का स्पीड कितना होगा, under root g r cos phi. अगर हम हाइट की बात करें कि यहां से ए पॉइंट से, यानी कहने का मतलब अगर हम एडी की बात करें कि ग्राउंड से कितने हाइट पे छोड़ेगा वो ऑब्जेक्ट सरफेस को, तो एडी को हम क्या लिख सकते हैं, आर, एडी को हम क्या लिख सकते हैं, R plus R cos phi, R plus R cos phi का वैल्यू कितना हमारा टू बाई थ्री, यानी कि एडी का वैल्यू कितना आ जाएगा हमारा फाइव आर बाई थ्री। तो ग्राउंड से कितना दूर पर सरफेस छोड़ेगा, फाइव आर बाई थ्री पे। ये काफी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, आपको ध्यान रखना है। यहां पर हमने देखा कि जो हमारा यहां पर जो यहाँ पे इसका V square by G R का वैल्यू हमने कैसे पुट किया, इसको सिंप्लीफाई किया, कॉस फाई का वैल्यू कितना आ जाएगा हमारा V square by R G, तो वी स्क्वायर आर जी को हमने क्या पुट कर दिया, कॉस फाई, उसको सॉल्व किया और वहां से हमारा कॉस फाई का वैल्यू कितना आया टू बाई थ्री। हम ग्राउंड से हाइट निकाल लिया कि कितने हाइट पर ये ऑब्जेक्ट है इस सरफेस को छोड़ देगा, वो हाइट कितना आया हमारा five R by three. Thanks for watching.